Namaskar Dosto, apke apne YouTube channel startup ki kahani में स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप रिटेल शॉप ओपन करना चाहते हैं, यानी कोई भी शॉप ओपन करना चाहते हैं, तो आपको उसमें कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है ओपन करने में। तो ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कोई रिटेल कारोबारी है तो उसे भी ये वीडियो शेयर करें। मैं इसमें एक पूरी प्लेलिस्ट बनाने वाला हूँ, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जैसे जैसे वीडियो आगे बढ़ती जाएगी मैं बनाते जाऊंगा, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू कर। तो दोस्तों, रिटेल शॉप ओपन करने में सबसे पहली प्रॉब्लम आती है लोकेशन की, शॉप की लोकेशन। अगर आपने शॉप की लोकेशन अच्छी नहीं ले रखी है तो वहां आपके पास कस्टमर नहीं पहुंच पाएंगे, और अगर आपके पास कस्टमर नहीं पहुंच पाएंगे तो इससे क्या होगा आपको भी बेहतर तरीके से पता है, आपका शॉप बंद हो सकता है, आपको आपका कारोबार नुकसान में जा सकता है। इसलिए आप अपना जब भी शॉप ओपन कर रहे हैं तो उसकी लोकेशन परफेक्ट लोकेशन चूज करें, जहां पे रश ज़्यादा हो, जहां पे लोग अच्छे से आते जाते हो, या कोई चलता हुआ रोड हो, जहां पे पब्लिक की भीड़ भाड़ ज़्यादा हो, ऐसे इलाके में ओपन करने की कोशिश करें। ये हो सकता है थोड़ा आपको महंगा पड़े, लेकिन ये आपको बहुत अच्छी बिजनेस दे सकता है। दूसरा प्रॉब्लम दोस्तों, अधिकतर लोग तो सोच लेते हैं कि चलो अब कोई काम नहीं है तो शॉप ओपन कर लेते हैं, लेकिन शॉप ओपन करने में उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आती है दोस्तों कि एक्सपीरियंस ना होना, प्रोडक्ट इन सब के बारे में नॉलेज ना होना। अगर आपके पास दोस्तों एक्सपीरियंस नहीं है, मार्केटिंग के बारे में आपको कुछ नहीं पता, तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें लॉस हो सकता है। आपको पता ही नहीं होगा कि कौन सा प्रोडक्ट हम खरीद के लाए, हमारे कस्टमर को कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, या कस्टमर आपसे कभी कोई प्रोडक्ट मांग देगा तो आपको ये पता ही नहीं रहेगा कि आपको उन्हें कौन सा प्रोडक्ट देना है, तो फिर आप उसे मैनेज कैसे कीजिएगा। बहुत बार क्या होता है दोस्तों, मान लीजिए आपने ये तो डिसाइड नहीं किया कि हमें, मान लीजिए आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे ये शॉप ओपन करनी है, आपने आ, मतलब दूसरे दूसरे प्रोडक्ट बाय करके लिया है, लेकिन जब प्रोडक्ट कस्टमर को ज़रूरत है आपके पास वो है ही नहीं, कस्टमर वैसे शॉप में क्यों आएगा, आप ही ज़रा सोचिए। तो इसलिए इसमें हमें एक्सपीरियंस की और नॉलेज की बहुत अच्छी ज़रूरत है। अगर आपके पास दोस्तों एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको इसके लिए क्या करना होगा, तीसरे पॉइंट में दोस्तों मार्केट रिसर्च, मार्केट रिसर्च आपको करना होगा। अगर आपने प्रॉपर ढंग से मार्केट रिसर्च नहीं किया है तो इससे आपको बहुत लॉस हो सकता है। आपको ये जानना होगा कि मार्केट में कौन सा प्रोडक्ट सबसे ज़्यादा बिक रहा है, किस रेट पे बिक रहा है। तो दोस्तों इस बारे में जानने के लिए आप पूरा मार्केट रिसर्च कैसे करें, मैं आपको वीडियो का एक वीडियो का ऊपर लिंक दे दूंगा, मैंने उसमें कुछ बातें बताई हैं, तो वो जाके आप ज़रूर फॉलो करें। चौथा नंबर दोस्तों, बहुत लोग दोस्तों शॉप ओपन करना चाहते हैं लेकिन उनके पास प्रॉपर इन्वेस्टमेंट नहीं होती, मतलब वो ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर सकते, तो वो कम इन्वेस्टमेंट में ही शॉप ओपन करना चाहते हैं। तो इससे दोस्तों कम इन्वेस्टमेंट से ये हो सकता है बहुत कम प्रोडक्ट रख पाएँ। दोस्तों यही चौथे पॉइंट से ही पांचवा पॉइंट निकलता है दोस्तों, पांचवी प्रॉब्लम निकलती है वो दोस्तों स्टॉक में प्रॉब्लम। अगर मान लीजिए आपके पास जैसे ही इन्वेस्टमेंट कम होगी तो आप कम स्टॉक लाइएगा, कम स्टॉक लाइएगा तो इससे क्या होगा कि आपके जो भी कस्टमर हैं उन्हें प्रॉपर सभी प्रोडक्ट नहीं मिल पाएंगे, और अगर उन्हें सही प्रोडक्ट नहीं मिल पाएंगे तो कोई भी अगर आपके पास कोई भी व्यक्ति या कोई भी कस्टमर आता है तो वो सोचता है कि मुझे एक ही शॉप में सारी चीज़ें मिल जाए, मुझे दस जगह नहीं जाना पड़े। ऐसे दोस्तों कस्टमर की सोच होती है। अगर मान लीजिए आपके पास एक प्रोडक्ट है, एक प्रोडक्ट अवेलेबल नहीं है, तो इससे कस्टमर को बहुत प्रॉब्लम होगी और कस्टमर आपके शॉप पे दोबारा आना नहीं पसंद करेगा। इससे कस्टमर का एक्सपीरियंस बहुत बेकार हो जाता है। तो दोस्तों आप इससे ये कर सकते हैं कि कम इन्वेस्टमेंट में आप किसी एक चीज़ में स्पेशलाइजेशन कर लीजिए। सपोज कीजिए अगर आपको दोस्तों गिफ्ट मतलब आपको कॉस्मेटिक गिफ्ट इन सब की शॉप ओपन करनी है तो आप पहले क्या कीजिए, गिफ्ट रख लीजिए, उसके बाद धीरे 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 उसमें कॉस्मेटिक्स की आइटम्स बढ़ाते जाइए। इस तरीके से दोस्तों इस प्रॉब्लम से आप छुटकारा पा सकते हैं। नंबर सिक्स, तो दोस्तों मेन प्रॉब्लम आती है कि हम तो ये मार्केट रिसर्च कर लेते हैं, सब कुछ कर लेते हैं कि प्रोडक्ट कैसे लाएंगे, किस चीज़ के आइटम करेंगे, शॉप की लोकेशन डिसाइड कर लेते हैं, इन्वेस्टमेंट भी होती है। अब हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है कि रिटेल शॉप के लिए हम होलसेल में कहाँ से जाकर प्रोडक्ट लाए। तो आपको ये खोजने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, सभी जगह पे जितने भी शहर है इंडिया में सबके जगह पे एक होलसेल मार्केट होता है, बहुत जगह उसे गुदरी बाज़ार कहा जाता है। उस बाज़ार में जाके आपको पता करना है दोस्तों, आपको डीलर से मिलना है, डीलर से बात करनी है कि आप अपना नया शॉप ओपन कर रहे हैं तो आपको वो क्या रेट देंगे। ऐसे दस, इस तरीके से आपको दस पंद्रह डीलर्स को पकड़ना है, उनसे बात करनी है और भी तरह तरह दोस्तों जगह पे बात करनी है जाके आपके जो सबसे अच्छा कि आपका जो कंपटीटर है दोस्तों उनसे जाके एक दोस्तों कुछ छोटा सा प्रोडक्ट बाय करके उनसे फ्रेंडली रूप से बात करें कि मान लीजिए मुझे दूसरी जगह अगर मैं शॉप खोलना चाहता हूँ, मुझे बहुत दूर शॉप खोलना चाहता हूँ, तो आप प्रोडक्ट कहाँ से लाते हैं। इस तरीके से दोस्तों आपको बात करनी है कि वो आपको बता दे फ्रेंडली रूप से, ये बात तो आपको ध्यान में रखनी है। सातवीं नंबर प्रॉब्लम आती है दोस्तों, प्रोडक्ट का रेट सही से डिसाइड नहीं कर पाना। जब लोग ओपन कर लेते हैं शॉप, सब कुछ हो जाता है, लेकिन उन्हें रेट नहीं पता चलता है। मान लीजिए मार्केट में किसी प्रोडक्ट का रेट दस रुपये है और आपने पंद्रह रुपये रख रखा है, तो ये भी प्रोडक्ट का रेट अगर सही से डिसाइड नहीं हो पाया तो ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम से भी आपको कैसे छुटकारा पाना है, इसके लिए दोस्तों आपको दस पंद्रह जगह सभी शॉप्स में रेट आपको मालूम करना है, आपका क्या मार्जिन है, आप अपना उसमें मार्जिन निकाल लें और जो नॉर्मल मार्केट में प्राइस बिक रही है उस प्राइस पे बेचने की कोशिश। अगर आपको मान लीजिए उस पर आपको रेट नहीं पड़ रहा है तो कस्टमर जब आए दोस्तों तो उन्हें कह दीजिए कि मुझे ये थोड़ी महंगी पड़ी है और आपको और सभी चीज़ों में ये आपको थोड़ी महंगी पड़ेगी, बाकी और जो आप प्रोडक्ट लेना चाहते हैं उसमें हम आपको रेट सस्ता दे देंगे। इस तरीके से दोस्तों आप कस्टमर को मैनेज कर सकते हैं। सबसे लास्ट प्रॉब्लम दोस्तों, अगर मान लीजिए आप शॉप ओपन भी करना चाहते हैं तो बहुत लोग इसी तरीके से शॉप ओपन कर लेते हैं, लेकिन उन्हें सही से लीगल पेपर्स उनके पास नहीं होते हैं। तो अगर आप सही ढंग से जाना चाहते हैं कि आप पर कोई भी कानूनी कार्रवाई ना हो तो आपको लीगल पेपर्स भी बनवाने होंगे। लीगल पेपर्स में आप पूछेंगे कौन कौन से पेपर, तो दोस्तों उसके लिए बहुत सारी चीज़ होती है, जीएसटी नंबर, टैन नंबर, ये सब चाहिए होता है। तो आप अपने जो भी शहर है उसमें शहर में अपने सीए को, किसी एक सीए को पकड़ ले और उनसे बात कर ले, तो वो आपको इस चीज़ पर सारी डिटेल्स बता देंगे और आपको कैसे चलना है। तो दोस्तों बेसिकली मैं बता दूं, लीगल पेपर्स बहुत बड़े Shopkeepers को ज़रूरत पड़ती है, जैसे मेडिसिन्स की शॉप हो गई, इन सब की मेडिसिन्स की शॉप और बड़ी रिटेल शॉप्स को ज़रूरत पड़ती है। अगर आप छोटा रिटेल शॉप भी करते हैं और मान लीजिए उसे आगे बढ़ाने की आपको इच्छा है, तो आप धीरे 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 करके आप मान लीजिए दो तीन महीने चार महीने इसी तरीके से चला सकते हैं। उसके बाद आप पेपर्स ले ले। अगर आपके पास शुरुआत में पैसे हैं तो आप शुरुआत में पेपर्स के साथ भी जा सकते हैं। पेपर लेने से दोस्तों आपके हाथ में पकड़ मजबूत हो जाएगी। इससे क्या होगा कि आपको कोई भी आपके शॉप पर कोई भी एक्शन नहीं ले सकता है। इसी पेपर्स में भी दोस्तों एक एग्रीमेंट आता है, मतलब जिस पे जिससे आप रेंट पर ले रहे हैं शॉप, तो उसके साथ आप ज़रूर एग्रीमेंट कर ले, जिससे कि वो आपको मान लीजिए आपके शॉप चल गए तो बहुत बाद में क्या होता है, जो Shopkeeper होते हैं, जो उनके असली मालिक होते हैं, वो आपको हटाकर वहाँ पे अपनी शॉप कर लेंगे। इसलिए अगर आप एग्रीमेंट कर लीजिएगा तो वो आपको अपनी शॉप से नहीं हटा सकते। तो आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो दोस्तों जल्दी आने वाली है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching.